हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा कर रहे होंगे UP Deled 1st Semester का जो भी रिजल्ट आया है, तो ऐसे विद्यार्थी जो एक या दो नंबर से फेल हैं, कौन से ऐसे विद्यार्थी हैं जिनका पेपर बैक लगा है, कौन से ऐसे विद्यार्थी हैं जिनका सेमेस्टर बैक हुआ है, तो आज के इस वीडियो में हम लोग पूरी तरीके से जानेंगे क्या उन छात्रों की भी फीस लगेगी, अगर उन छात्रों की फ़ीस लगेगी तो कितनी फ़ीस लगेगी, एक नंबर, दो नंबर या तीन नंबर या चार नंबर वाले ऐसे कौन से विद्यार्थी हैं जिनको स्क्रूटनी के लिए आवेदन करना चाहिए, क्या उनके अंक बढ़ सकते हैं, अगर बढ़ सकते हैं तो कितने अंक बढ़ सकते हैं, आपकी प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाएँ, द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षाएँ कब होंगी, तो पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में हम लोग प्राप्त करने वाले हैं। साथ के साथ अगर आपका जो बैक पेपर होगा वो बैक पेपर आपका कहाँ होगा, तो इन सभी मुद्दों पर आज के हम इस वीडियो में चर्चा कर रहे होंगे। अगर आप लोग भी डीएलएड प्रथम सेमेस्टर, द्वितीय सेमेस्टर, तृतीय सेमेस्टर, किसी भी सेमेस्टर के छात्र हैं तो आप इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जो आपका बैक है, यानी कि ये आपका एक किसी पेपर में बैक लगता है और दूसरा है सेमेस्टर बैक। दो चीज़ें हैं। पहली कंडीशन में यह है आपका एक सब्जेक्ट में बैक है, दो में बैक है, तो आपका ये पेपर बैक है। क्या है? पेपर बैक है। एक में, दो में और तीन में, अगर इनमें आपका डी डी लिखा है, तीन जगह आपका डी लिखा है, तो आपका ये सेमेस्टर बैक है। यानी कि सेमेस्टर बैक की स्थिति में आपको पूरे पेपर फिर से देने पड़ेंगे, है ना। आठ सब्जेक्ट के आपको पेपर फिर से देने पड़ेंगे। इसमें और इसमें, यानी कि दो सब्जेक्ट में आपका बैक है तो आपको केवल यही दो सब्जेक्ट का पेपर देना पड़ेगा, है ना। बाकी के सब्जेक्ट के पेपर आपको नहीं देने पड़ेंगे। अब इसमें क्या होगा, जो इस वाली कैटेगरी के छात्र हैं ये सेकेंड सेमेस्टर के भी पेपर दे पाएँगे, लेकिन ये वाले छात्र हैं ये सेकेंड सेमेस्टर में नहीं पहुंचेंगे, मतलब ये फिर से अब फर्स्ट सेमेस्टर में आ गए हैं। आप ये बात मान के चलिए, समझ गए बात कि नहीं। अब ये लोग हो गए हैं इनसे पीछे। पीछे कैसे हो गए कि भाई अब ये फर्स्ट सेमेस्टर का देंगे, इसके बाद फिर जब ये फर्स्ट सेमेस्टर पार कर लेंगे फिर आप सेकंड सेमेस्टर का देंगे। जबकि ये लोग क्या करेंगे, सेकंड सेमेस्टर का देंगे और इसके दो पेपर दे देंगे, ये दो पेपर पार हो जाएँगे तो ये लोग सेकंड सेमेस्टर में अगर पास हो गए तो ये सीधे थर्ड सेमेस्टर में जाएँगे। ये लोग अब जब ये सारे पेपर देंगे इसमें पास होंगे तो फिर ये लोग सेकेंड सेमेस्टर में जाएँगे। ये तो बात हो गई आपकी बैक पेपर की और साथ के साथ सेमेस्टर बैक की। उम्मीद है कि आप सब लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग बात करेंगे इन छात्रों को अब कितनी फ़ीस देनी पड़ेगी। अब बहुत सारे विद्यार्थी इस बात में कंफ्यूज हैं कि जिनका सेमेस्टर बैक है या पेपर बैक है तो इनको क्या फ़ीस देनी पड़ेगी। देखो, सेमेस्टर बैक अगर आपका हुआ है तो आपकी तो इकतालीस हज़ार फीस लगी है ना, ये आपको फिर से नहीं देनी है, इसी में आप फिर से पढ़ते रहेंगे। बस आपकी जो एग्ज़ाम फॉर्म की फ़ीस होती है वो आपको देनी पड़ेगी, वो आई थिंक 500 के आसपास होगी। अब इसमें जो विद्यार्थी बैक पेपर वाले हैं उनको भी बैक पेपर की ही फ़ीस देनी पड़ेगी और अलग से कोई फ़ीस नहीं देनी पड़ेगी। अगर आप लोग स्क्रूटनी के लिए आवेदन करना चाहते हैं, स्क्रूटनी के लिए मैं बता दूँ, चाहे ए कैटेगरी वाले हों और चाहे बी कैटेगरी वाले हों, अब यहाँ आप दो सेमेस्टर दो पेपर में फ़ेल हैं, आप अधिकतम दो पेपर में स्क्रूटनी करा सकते हैं। अगर आपकी तीन में लगी है ना, तो आप इनमें से इन दो में करा सकते हैं, इन दो में करा सकते हैं, मतलब तीनों में नहीं करा सकते हैं। ये वाले लोग दोनों में करा सकते हैं, है ना। जैसे आठ पेपर हैं तो आठ में से आप दो ही चेकिंग के लिए डाल सकते हैं कि भाई हम इसमें इसमें चेक करवाना चाहते हैं, हमारे अंक बढ़े हैं। अब इस कंडीशन में अगर कोई विद्यार्थी दो में बैक ये स्क्रूटनी लगाता है और किसी एक विषय में पास हो जाता है तो ये इस श्रेणी में आ जाएगा, है ना। मतलब फिर ये पेपर, ये वाले जो दो पेपर रह जाएंगे इसके वो देगा और ये सेकंड सेमेस्टर में भी आ जाएगा। तो जो विद्यार्थी ऐसे हैं जो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर या चार नंबर से फेल हैं, अब उनके लिए मैं बता रहा हूँ कौन से विद्यार्थियों को स्क्रूटनी का आवेदन करना चाहिए। देखो, अगर आपके तीन या चार अंक तक हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं, इससे ज़्यादा अगर आपके अंक कम हैं तो आप आवेदन नहीं करेंगे, क्योंकि 10% केवल चांस होता है आपका नंबर बढ़े, बाकी 95% आपका नंबर नहीं बढ़ता है। अब बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जिनका साइंस में 20 की जगह पता चले दो लिख गया है, तो हम कहें कि भाई गुरुजी इनका 18 नंबर कम है, हम तो ऐसे विद्यार्थी स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकते हैं। दो सौ रुपये आपको पर पेपर के हिसाब से भरना होता है, तो आप आवेदन कर सकते हैं। अब ऐसा सोचे गुरुजी अठारह कैसे बढ़ सकते हैं, तो ऐसे लोग कर सकते हैं आवेदन, है ना। जिनका दो नंबर है, एक नंबर है, चार नंबर है, तीन नंबर है, तो ऐसे लोग आवेदन कर सकते हैं। स्क्रूटनी में ऐसा होता है आपकी कॉपी पुनः चेक नहीं होती है, बस टोटलिंग में अगर आपकी गड़बड़ है तो उसको फिर से चेक किया जाता है। बात समझ गए। इसके बाद आपका बैक पेपर कहाँ होगा? देखो, बैक पेपर आपका वहीं होता है जहाँ आपके एग्ज़ाम सेंटर जाते हैं। जैसे मान लीजिए जो विद्यार्थी सेमेस्टर बैक हुआ है, अब फर्स्ट सेमेस्टर के जो एडमिशन हो रहे हैं, इनका जहाँ भी सेंटर जाएगा आपके कॉलेज का, उनका यहीं पेपर होगा। मतलब जैसे नए स्टूडेंट ट्रीट किए जाते हैं, फ्रेश स्टूडेंट, ऐसे स्टूडेंट के साथ ही आपका ट्रीटमेंट होने वाला है, तो इसमें कुछ नया नहीं है। अब दूसरी बात करते हैं, जो विद्यार्थी फेल हो गए हैं एक विषय में या दो विषय में, तो इनको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना बैक पेपर की तैयारी करिए। ऐसा नहीं कि आपके ऊपर पहाड़ टूट गया है। अब आपकी गलती है, <clears throat> किसकी गलती है आपको ये तो समझना पड़ेगा। हम तो कहते हैं पूरी गलती आपकी है, क्योंकि भाई आपका रिजल्ट है, आपको निपटना पड़ेगा। तो आज से ही आप लोग लग जाइए। कब से लग जाइए? आज से ही आप लोग लग जाइए। और जो तीन विषय में फेल हैं इनको भी अब पूर्ण मनोयोग के साथ आपको हारना नहीं है, आपको लड़ना है। तो ये विद्यार्थी आज से ही लग जाएंगे कि गुरुजी हमें अब बैक कभी जीवन में बैक नहीं लगना है, यहाँ हमें धक्का आके लगा लगा है, जीवन में हम कभी फेल शब्द नहीं सुने थे, आज हमारी मार्कशीट में फेल लिख के आ गया है है ना। तो ये फेल से आपको घबराना नहीं है। फेल से अब आपको इतनी मजबूती मिल जाएगी कि आप कल्पना नहीं कर सकते। आपके दिलो दिमाग में ये बात निकल जाएगी कि अरे btc तो हवा में हो जाती। अब मान लीजिए आप सजग हो जाएंगे, है ना। तो अब जो ये आज झटका लगा ही नहीं, भविष्य में कभी झटका नहीं लगेगा, ना टेट के टाइम, ना सी टेट के टाइम, ना सुपर टेट के टाइम। क्यों? आपको पता चलेगा कि फेल की वैल्यू क्या है, एक नंबर की वैल्यू क्या है, है ना। अब जो विद्यार्थी सेकंड सेमेस्टर में आ गए हैं बिना किसी बैक के <clears throat> या उनका बैक भी लग गया है, और वो लोग अब सीरियस पढ़ाई करना चाहते हैं कि गुरुजी नहीं, ऐसे हवा से काम नहीं चलेगा, बातों से काम नहीं चलेगा, हमें सेकंड सेमेस्टर की प्रॉपर पढ़ाई करनी है। तो वो विद्यार्थी सेकंड सेमेस्टर के अगर नोट्स मंगवाना चाहते हैं या फर्स्ट सेमेस्टर के भी नोट्स मंगवाना चाहते हैं तो ये आपका व्हाट्सअप नंबर है, कॉल मत कीजिएगा। आज कम से कम पचास कॉल आ चुकी हैं एक घंटे में, है ना। अगर आपको बहुत ज़रूरी है तो आप व्हाट्सएप पे लिख दीजिए कि गुरुजी हमें बात करनी है, इस संबंध में बात करनी है, है ना। तो एक साथ इतनी कॉल आ जाती है तो समस्या हो जाती है। अब इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप करना है, फर्स्ट सेमेस्टर का, सेकेंड सेमेस्टर का कंप्लीट नोट्स आपको मिल जाएगा। अब बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जिनका साइंस में बैक लगा है, किसमें लगा है? साइंस में, किसी का मैथ्स में लगा है। तो ऐसे विद्यार्थी अगर किसी सिंगल सब्जेक्ट का, दो सब्जेक्ट का अगर नोट्स लेना चाहते हैं तो वो लोग भी यहाँ मैसेज कर सकते हैं। बस आपको वहाँ लिखना होगा कि आपको कौन से सब्जेक्ट का लिखना है, है ना। वहीं आपको बता दिया जाएगा कि आपको कितना पेमेंट करना है, किस नंबर पर करना है। कैश ऑन डिलीवरी के लिए अब ना कहें कैसी, क्योंकि कैश ऑन डिलीवरी की व्यवस्था बंद है। बहुत सारे लोगों ने इसका मिसयूज किया है तो इसलिए बंद कर दिया गया है। आपके पास अगर गूगल पे, फ़ोन पे अगर आप यूज़ नहीं करते हैं तो किसी के माध्यम से आप करवा सकते हैं, उसमें कोई कठिनाई नहीं है। बस वो स्क्रीनशॉट लेके आप हमें भेज देंगे तो हम उसका मैच करा लेंगे कि हाँ आपका पेमेंट आ गया है। तीन से चार दिन में, अधिकतम चार से पाँच दिन में, अगर बहुत ज़्यादा दूर नहीं है उत्तर प्रदेश से हैं तो मैक्सिमम चार दिन की अवधि में आपके घर नोट्स पहुंच जाते हैं। जब यहाँ से हम डिलीवर कर देंगे तो आपको हम ट्रैकिंग आईडी दे देंगे। आपके फ़ोन पर भी व्यवस्था होती, फ़ोन पे व्हाट्सएप पे मैसेज चला जाता है, एक लिंक जाएगा, उस पर आप क्लिक करके अपना लोकेशन चेक कर सकते हैं कि आपका नोट्स कहाँ पहुँच गया है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। अब जो विद्यार्थी <clears throat> हार्ड कॉपी यानी कि घर पर नोट्स नहीं मंगवा सकते हैं, है ना, इतना देखो आप लोग इतना कंजूसी करते हो। अभी अगर आपका एक पेपर में बैक लग गया है ना, एक पेपर में बैक लग गया है तो आपको दो सौ रुपये स्क्रूटनी प्लस पाँच सौ रुपये आपका बैक पेपर का खर्चा है। कुल मिला के सात सौ रुपये आपका क्या हो गया, एक बैक पेपर का है। ठीक, अब इसमें भी आपकी ये टेंशन है कि छः महीने आप एक तो पीछे हो गए, भर्ती आ गई तो आप इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे क्योंकि अब भर्ती छः महीने लेट तो होगी नहीं। अब अगर भविष्य में आ गई भर्ती और आपका सेमेस्टर कंप्लीट नहीं हुआ तो आपको नुकसान होगा ना। कुल मिलाकर इतने में ही आपके नोट्स मिल जाएंगे और टेंशन नहीं रहेगी कि हमारा बैक लगा है, है ना। तो जो विद्यार्थी अगर लेना चाहते हैं तो आराम से ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। किसी एक, अगर आपका एक सब्जेक्ट में बैक लग जाता ना तो सात सौ रुपये से ज़्यादा तो आपकी फ़ीस हो गई। फिर बाकी इतने टाइम आप पढ़ेंगे छः महीने, आपके आने जाने का खर्च, तो कितनी सारी चीज़ें हो जाती है। तो इसलिए एक बार लेके और पूर्ण मनोयोग के साथ पढ़ लीजिए, आपका भी कॉन्फिडेंस बना रहेगा, है ना। तो जो विद्यार्थी लेना चाहते हैं तो आसानी के साथ ले सकते हैं, कहीं कोई कठिनाई नहीं है। अब बहुत से विद्यार्थी हैं अगर इतना भी नहीं खर्च कर सकते हैं, है ना, किसी कारणवश, तो वो लोग क्या करें, गूगल प्ले स्टोर पे जाके ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो Manish Academy का। यहाँ आपको ओपन का ऑप्शन आएगा, ये अपडेट नहीं था इसलिए यहाँ ये आ रहा है। जैसे आप ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का एक इंटरफेस दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। मैं ये उनके लिए बता रहा हूँ जो लोग पीडीएफ लेना चाहते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ एक इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ हमारी फ़ोटो होगी, यहाँ आपको फॉलो का ऑप्शन होगा। आप यहाँ पर इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ अनफॉलो लिख के आ जाएगा, बस आपको छोड़ देना है। ये उनके लिए है जो लोग पीडीएफ लेना चाहते हैं। इसके बाद आप क्या करेंगे, आपने ये काम कर दिया है ना, तो आपके सामने फिर से इस तरह की स्क्रीन दिखाई दी जाएगी। अगर आप सेकेंड सेमेस्टर का नोट्स लेना चाहते हैं तो आप फिर इस पर क्लिक करेंगे। किस पर क्लिक करेंगे, ये कोर्स लिखा है, आप जब जैसे ही इस पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का एक इंटरफेस आ जाएगा, इस तरीके का। यहाँ लिखा है पेड कोर्स, ये आपका फर्स्ट सेमेस्टर का है, ये आपका सेकंड सेमेस्टर का है। अगर आप फर्स्ट के हैं तो इस पर क्लिक करेंगे, सेकंड के हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। जैसे ये पेड कोर्स खुलता है ना, उसी प्रकार से आपका ये पेड कोर्स खुल जाएगा और आपका यहाँ से नोट्स, ये यहीं आपका एक ऑप्शन होगा पेमेंट करने का, तो आप यहाँ से भी पेमेंट कर सकते हैं, आपको अभी ये सुविधा मिल जाएगी। अगर जो विद्यार्थी यहाँ से पेमेंट नहीं कर पाते हैं, यानी कि अगर वो लोग यहाँ से कठिनाई महसूस करते हैं, यहाँ तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, तो वो लोग क्या करेंगे, यहाँ से फॉलो ज़रूर कर लेंगे। फॉलो करने के बाद आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे, कहाँ, चौरानवे ग्यारह छियानवे इक्यानवे बीस, और आप कहेंगे कि सर हमने फॉलो कर लिया, हमें फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर का नोट चाहिए, हम पेमेंट आपको डायरेक्ट करना चाहते हैं, तो हम यहाँ से आपको एक गूगल पे फ़ोन पे नंबर दे देंगे और आपसे कहेंगे कि आप इस पर अपना ट्रांजैक्शन कर दीजिए, अपना पेमेंट कर दीजिए और अपना स्क्रीनशॉट भेज दीजिए, है ना। और आपका एप्लीकेशन में किस नंबर से लॉगिन है, आप जैसे हमें यहाँ तीनों चीज़ें भेज देंगे तो आपके अपने आप आपके फ़ोन में यहाँ से जो ये वाला है ना, जब आप ओपन करने आएंगे, जब आप पेमेंट कर देंगे तो यहाँ से जब खोलेंगे तो आपका ये अपने आप खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। यदि फिर भी आपको समझ में नहीं आता है तो ये जो व्हाट्सअप नंबर दिया है आप इस पर मैसेज करके सूचना प्राप्त कर सकते हैं, है ना। तो जो विद्यार्थी डाउनलोड करना चाहते हैं, सबसे पहले आप लोग Manish Academy का एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें। इसके बाद आपका ये नोट्स ओपन हो जाएगा। अगर आप किताबों के रूप में लेना चाहते हैं कि घर आपकी बाइंडिंग की, की कराई किताबें मिल जाएं, किताबों से हमें आसानी रहती है, हम एप्लीकेशन से नहीं पढ़ सकते हैं, तो वो लोग घर भी मंगवा सकते हैं। अब देखो, जो लोग पीडीएफ के लिए चाहते हैं कि भाई पीडीएफ हमें मिल जाए, लेकिन पीडीएफ एप्लीकेशन में आपको मिलेगा, पीडीएफ आपका यहाँ डाउनलोड नहीं होगा, केवल आप इसी एप्लीकेशन पर पढ़ सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप इसको डाउनलोड करके प्रिंट कर पाएँ, है ना, और अपनी बुआ, मौसी, फूफा, ताऊ जी को भेज पाएँ, ऐसा नहीं होगा, केवल यहीं खुलेगा, इसीलिए इसकी कॉस्ट कॉस्ट इतनी कम रखी गई है, है ना। तो जो विद्यार्थी लेना चाहते हैं एप्लीकेशन से ले सकते हैं, यहाँ डाउनलोड प्रिंट नहीं मिलेगा, आप लेने से पहले सोच ज़रूर लें, है ना। ठीक है, फिलहाल आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा। Thank you so much.